कुछ दिन से आपके पास मुबाइल पर कोरोना से जुड़े आने वाले मेसेजिस की बाढ़ा गई होगी। जाहिर सी बात है, कोरोना का मौसम चल रहा है, तो आपका भला चाहने वाला हरादमी चाहेगा, कोरोना से जुड़ी कुई भी जानकारी उसके पास आए तो आप तक भेज दे, और कुछ इसलिए भी कि खाली हैं, घर पे, लॉक्डाउन में बैठें, क्या करें, तो जिसके बारे में जानकारी दे दे, जो आप लगातार धडले से फावरड किये चले जा रहे हैं, लेकिन असल में वो जूट है, जैसे, आपने बहुत लोगों का मैसेज पढ़ा होगा, आपके बहुत सारे दोस्तों ने आपको भेजा होगा, कि एलकोहल केवल हाथ पर नहीं कमजोर है, उनको जल्दी निशाना बना सकता है, और डॉक्टर्स करें, अलकोहल आपकी इम्मूनिटी को कमजोर करता है, इसलिए थोड़ा अलकोहल से बचिये, और वो लोग जो आपको मैसेज भेज रहे हैं, कि दुनिया भर के डॉक्टर बेवजा टाइम खराब कर रहे ह अपना कोरोना का इलाज जुनने में, कोरोना का इलाज तो हमारे हैं साथवी क्लास की किताब में रमेश गुपता जी ने लिख दिया था, तो भाया उनसे बोलिए, कि थोड़ा अध्यान कर लिया करें, किसी भी मैसेज को आगे भिजने से पहले, सब कोरोना वारे से एक जै प्रिहन का पता है, उन्होंने कहा है कि देश में हेल्थ इमर्जन्सी के हालात हो गए है, सरकार देर कर रही है, मैंने प्यमों से बात किया और जल्दी वो इसके बारे में हेल्थ इमर्जन्सी घोशित करने वाले हैं, हमने डॉक्तर प्रिहन से बात की, अक्सर आते हैं, आपके पास जूरूट ना भीजिए और फिर कोरुना के दौर में आपकी भावनाओं से खेलने वाले शातिर भी तो लगेंगे एक फोटो देखे होगी ना आपने जिसमें वो मुझ पर मास्क लगाए हुए नड़का लड़की एक जूसरे से किस कर रहे हैं और नीचे का नीचा एपी के फोटाग्रेफर उनसे भी हमने बात की उन्होंने का कि सर उसके नीचे क्या कहानी लिगी है मैं नहीं जानता मैंने तो एरपोर्ट पर अच्छा लगा तो वह फोटो खींच लिया था यानि कि वह कहानी जो आपके पास आ रही है वह भी जुटी है और वह सा फिल्म की शूट के दौरान लिया गया विडियो है और उस फिल्म की बदकिस्मत ही देखिए वो फिल्म को भी रिलीज ही नहीं हो पाई लेकिन वो शेर देखिए कि इतना पुपलर हो गया वो भी हिंदुस्तान में कोरोना के चक्कर में फिर साथ ही साथ एक और लगातार प लेकिन सर जो वीडियो आपके पास आया ना वाट्साप पर या फेस्बुक पर आप देखकर जिसको भावो की द्रवित हो रहे हैं वो फिल्म कंटैजेंट है अगर आप चाहें तो वो देख भी सकते हैं इंटरनेट पर उपलवद है ओटीटी प्लाटफॉर्म पर उसमें वो सीन आपको मिल जाएगा इसलिए अगली बार आपके पास आए तो उसको सच मान के फावर्ड मत कीजेगा और ना ही इटली के पीम की आशू बहाने वाली तस्वीर असलिए वो भी फरजी वाड़ा किसी ने किया है आपकी भावनाओं का दोहन करने के लिए इसलिए मैं बार बार आप लोगों से कह रहा हूं कि अगर आप बीमारी से बचने के लिए हाथ सेनेटाइज कर रहे हैं तो आफ़बाहों से बचने के लिए जानकारी को भी लगातार सेनेटाइज करते रहे हैं